हेलो नमस्कार साथियों, Study exam academy परिवार में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि कल का आपने वीडियो देखा होगा कि हम अपने चैनल Study exam academy पर अनुभवी टीम के द्वारा मेगा टेस्ट सीरीज शुरू करने जा रहे हैं Rajasthan GK की, जिसमें Rajasthan GK के साथ साथ Rajasthan current affairs के कुछ प्रश्न भी डाले जाएंगे जो एग्जाम में Rajasthan GK के प्रश्नों के साथ में पूछे जाते हैं। सबसे पहले आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को अपने सभी साथियों और व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करें ताकि सभी को इसका निःशुल्क लाभ मिल सके। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि हमेशा आने वाला जो वीडियो है इस मेगा टेस्ट सीरीज़ का वो आपको मिल सके। यदि आप इस Rajasthan GK के मेगा टेस्ट के सभी पार्ट यदि आप देख लेते हैं, आने वाले प्रतिदिन वीडियो आप देखोगे तो निश्चित रूप से Rajasthan GK का आप कोई भी एग्ज़ाम हो उसमें आप एक भी प्रश्न आपका Rajasthan GK से संबंधित गलत होने की कोई संभावना नहीं होगी। तो चलो चलते हैं अपने आज पहले प्रश्न की ओर, बढ़ते हैं आगे। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि R S S I, police constable, patwar, REET, PTET, BSTC और ग्राम सेवक ऑल Rajasthan एग्जाम 2020 के लिए ये जो लेक्चर है, जो वीडियोज है, वो बहुत ही ज़्यादा आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाले हैं। एक बार आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, आप खुद को पता चल जाएगा कि किस लेवल के प्रश्न है आपके एग्जाम का लेवल का। यदि आप तैरने पहले से तैयारी कर रखी है Rajasthan GK की तो आपको खुद को पता चलेगा, आकलन होगा कि आपके क्या कमी रह गई है। और यदि आप नए हैं, पहली बार Rajasthan GK पढ़ रहे हैं, तो आपको स्वयं को पता चलेगा कि एग्जाम में किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, लेवल क्या रहता है। तो देखते हैं आज का अपना पहला प्रश्न। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है। राजस्थान का जलियांवाला बाग के नाम से प्रसिद्ध स्थान मानगढ़ धाम किस जिले में स्थित है? तो मानगढ़ धाम किस जिले में स्थित है ये पूछा गया है। राजस्थान का जलियांवाला बाग भारत का है, अमृतसर पंजाब, और राजस्थान का पहला ऑप्शन आपके सामने है उदयपुर, बी है बांसवाड़ा, सी है डूंगरपुर, डी है प्रतापगढ़। तो इसका सही उत्तर होगा बी बांसवाड़ा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सवाई जयसिंह द्वारा निर्मित वेधशालाएं जंतर मंतर निम्न में से किस शहर में स्थित नहीं है? दिल्ली, मथुरा, उज्जैन, भोपाल। तो इसका राइट आंसर होगा डी भोपाल। जो वेधशालाएं जंतर मंतर है वो दिल्ली में है, मथुरा में भी है, उज्जैन में भी है और हमारे यहाँ जयपुर में भी है, लेकिन भोपाल में नहीं है। ये प्रश्न कई बार पूछा गया एग्जाम में। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस शास्त्रीय नृत्य की उत्पत्ति का संबंध राजस्थान से है? कथकली, कुचिपुड़ी, कथक, भरतनाट्यम। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा कथक। तो कथक नृत्य है, इसका संबंध, इसकी उत्पत्ति का जो संबंध है वो राजस्थान से है। रुक करते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस जिले में से चंबल नदी नहीं गुजरती है? ए है चित्तौड़गढ़, बी है कोटा, सी है झालावाड़, डी है धौलपुर। आपको पता होगा कि चंबल नदी राजस्थान के छह जिलों से होकर गुजरती है। चित्तौड़ से राजस्थान में प्रवेश करती है, कोटा और धौलपुर इन तीनों में से गुजरती है, लेकिन इसका राइट आंसर सी होगा, ये झालावाड़ से नहीं गुजरती है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी भू राजस्व व्यवस्था राजा टोडरमल से संबंधित है? ए बटाई, बी जरीब, सी जब्ती, डी कनकट। ये प्रश्न राजस्थान पुलिस कांस्टेबल की भर्ती परीक्षा 2013 में पूछा जा चुका है। तो इसका राइट आंसर होगा सी जब्ती। काफी बच्चे इसमें कंफ्यूज हो गए थे, गलत करके आए थे इसका उत्तर, लेकिन इसका राइट आंसर था सी जब्ती। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, राजस्थान के नवगठित तैंतीसवें जिला प्रतापगढ़ का गठन किन किन जिलों के क्षेत्रों को मिलाकर किया गया है? ए है उदयपुर, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, बी है चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, सी है बांसवाड़ा, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, डी है डूंगरपुर, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा। तो इसका राइट आंसर होगा सी बांसवाड़ा, उदयपुर और चित्तौड़गढ़ की कुछ तहसीलों, इन तीनों जिलों की कुछ तहसीलों को मिलाकर प्रतापगढ़ जिले का निर्माण किया गया। ये प्रश्न भी एग्जाम में पहले पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न, अजमेर की आना सागर झील में किस नदी का पानी आता है? ए है बांडी, बी है बेड़च, सी है साबी, डी है कांकनी। तो इसका राइट एंड उत्तर होगा ए बांडी नदी। अजमेर की आना सागर झील में बांडी नदी का पानी आकर गिरता है। अगला आठवां प्रश्न, गर्मियों के मौसम में माउंट आबू में तापमान कम क्यों रहता है? ऊंचाई का अधिक होना, बी है भूमध्य रेखा से दूरी, सी है समुद्र तल से दूरी, डी है मानसूनी हवाओं का वेग। तो इसका सही उत्तर होगा ए ऊंचाई का अधिक होना।
रुक करते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न, 2018 में नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित उमा देवी का संबंध राजस्थान के किस जिले से है? ए है Jaipur, B Bikaner, C Jodhpur, D Barmer. तो इसका राइट आंसर होगा डी बाड़मेर। आप वीडियो को रोककर स्वयं का आकलन कर सकते हैं। अगला प्रश्न, राजस्थान का प्रथम भालू अभयारण्य स्थापित किया जाएगा। ये भी करंट से रिलेटेड प्रश्न है। तो राजस्थान का प्रथम भालू अभयारण्य स्थापित किया जाएगा A Jalore, B Pratapgarh, C Dungarpur, D Sirohi. तो इसका सही उत्तर होगा ए जालोर। रुक करते हैं अगले प्रश्न की ओर। राजस्थान सरकार द्वारा टिड्डा चेतावनी संगठन स्थापित किया गया। A Jaipur, B Jodhpur, C Barmer, D Jaisalmer. आपको पता होगा कि अभी कुछ ही समय पहले इधर जैसलमेर और बाड़मेर जो जिले हैं, इस क्षेत्र के अंदर टिड्डी का काफ़ी प्रभाव बढ़ा था, किसानों की फसलों को काफ़ी नुकसान पहुंचाया गया, इसलिए टिड्डा चेतावनी संगठन का गठन किया गया है, वो किया गया है जोधपुर में। बी राइट आंसर होगा। रुक करते हैं अगले प्रश्न की ओर। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों के साथ शेयर करें ताकि सभी को निःशुल्क इसका लाभ मिल सके। पाकिस्तान से आने वाली थार एक्सप्रेस ट्रेन का राजस्थान में प्रथम स्टेशन कहाँ है? A Gadra road, B Munabao, C Khajuwala, D Balotra. तो इसका सही उत्तर होगा बी मुनाबाव। ये प्रश्न राजस्थान पुलिस कांस्टेबल की भर्ती में पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न, मैथेरेण किस जिले की प्रसिद्ध लोक कला है? बीकानेर, चूरू, जोधपुर, झालावाड़। तो इसका सही उत्तर होगा ए बीकानेर। रुक करते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन से जिले अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा राजस्थान की एक ही देश के साथ लगती है, पाकिस्तान के साथ 1070 किलोमीटर। सबसे ऊपर गंगानगर जिला, उसके बाद बीकानेर, फिर जैसलमेर और फिर बाड़मेर। तो इसका राइट आंसर होगा ए गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर। ये क्यों नहीं होगा? क्योंकि देखो इसके अंदर जालोर आ गया, जालोर की सीमा नहीं लगती है, इसमें भी जालोर की नहीं लगती है, इसमें जोधपुर आ गया तो जोधपुर की सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं बनाता है जोधपुर भी। रुक करते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न, राजस्थान में कपास का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? पाली, बी है गंगानगर, सी है हनुमानगढ़, डी है भीलवाड़ा। तो इसका सही उत्तर होगा सी हनुमानगढ़। रुक करते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारतीय डाक विभाग ने किस लोक देवता की फड़ पर डाक टिकट जारी किया है? तेजाजी, बी है रामदेव जी, सी है पाबूजी, डी है देवनारायण जी। तो इसका सही उत्तर होगा डी देवनारायण जी। अगला प्रश्न, जवाहर सागर बांध किस जिले में है? कोटा बूंदी, बी है झालावाड़, सी है चित्तौड़गढ़, डी है सवाई माधोपुर। तो इसका सही उत्तर होगा ए कोटा बूंदी। अगला प्रश्न, लोक देवता तेजाजी महाराज का पवित्र तीर्थ स्थल बांसी दुगारी कहाँ स्थित है? A Nagaur, B Ajmer, C Bikaner, D Bundi. तो इसका सही उत्तर होगा डी बूंदी। राजस्थान लोक देवता जो तेजाजी महाराज है, इनका पवित्र तीर्थ स्थल बांसी दुगारी बूंदी जिले में स्थित है। अगला प्रश्न, वन स्थली विद्यापीठ किस जिले में स्थित है? ये प्रश्न भी पूछा जा चुका है। A Jaipur, B Jodhpur, C Ajmer, D Tonk. तो वन स्थली विद्यापीठ स्थित है टोंक में। डी राइट आंसर होगा। रुक करते हैं अगले प्रश्न की ओर। मैं जल्दी करवा रहा हूं क्योंकि वीडियो नहीं तो काफ़ी लंबा हो जाएगा, काफ़ी प्रश्न दिए हुए, कम समय में मैं आपको अधिक प्रश्न कवर करवा सकूं, इसलिए वीडियो को थोड़ा जल्दी करवा रहा हूं। खेतों में जुताई के बाद भूमि को समतल करने के लिए फेरा जाने वाला मोटा पाट क्या कहलाता है? ये प्रश्न भी पूछा जा चुका है पहले एग्जाम में। ए चावो, बी चाहड़, सी चावर, डी चांदो राणो। तो इसका सही उत्तर होगा सी चावर। ये प्रश्न आप ध्यान रखना, चावर होगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न, धारी संस्कार राजस्थान की किस जनजाति से प्रचलित है? A Garasia, B Meena, C Bhil, D Sahariya. तो धारी संस्कार राजस्थान की सहरिया जनजाति में प्रचलित है। इसका सही उत्तर डी होगा। रुक करते हैं अगले प्रश्न की ओर। महाराणा प्रताप की जन्म स्थली है? A Chittorgarh, B Udaipur, C Kumbhalgarh, D Haldi Ghati. तो महाराणा प्रताप की कर्म स्थली तो हल्दी घाटी है, लेकिन जन्म स्थली यानी जन्म हुआ था महाराणा प्रताप का वो कुंभलगढ़ दुर्ग के बादल महल में हुआ था। इसका सही उत्तर सी होगा।
अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी खारे पानी की झील नहीं है? A Sambhar, B Panchbhadra, C Kaylana, D Lunkaransar. आपको पता होगा कि सांभर झील जो कि जयपुर में है, ये खारे पानी की सबसे बड़ी झील है राजस्थान की। पंचभद्रा बाड़मेर में खारे पानी की है, लूणकरणसर भी खारे पानी की है, लेकिन कायलाना है वो मीठे पानी की झील है। सी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न, बेजड़ा किसे कहते हैं? धान की फसल को एक विशिष्ट प्रकार का गोटा होता है। सी है पान का खेत, डी होता है विवाह की रस्म। ये प्रश्न भी राजस्थान पुलिस कांस्टेबल में पूछा जा चुका है। तो इसका सही उत्तर होगा सी, पान का खेत। अगला प्रश्न, शिल्प शास्त्री मंडन द्वारा रचित ग्रंथ रूप मंडन का संबंध किस विषय से है या किस विषय से है? ए है मूर्तिकला से, बी है राजप्रसाद से, सी है वास्तुकला से, डी है चित्रकला से। तो शिल्प शास्त्री मंडन द्वारा रचित ग्रंथ रूप मंडन का संबंध मूर्तिकला से है। इसका राइट आंसर ए होगा। रुक करते हैं अगले प्रश्न की ओर। राजस्थान के जिलों का पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम है। ये आर एस परी के अंदर प्रश्न पूछा जा चुका है। राजस्थान के जिलों का पश्चिम से पूर्व की ओर क्रम पूछा गया है। इसमें पहला देखते हैं हम जैसलमेर पश्चिम में, उसके बाद उदयपुर, पाली और नागौर। दूसरा बी है चूरू, नागौर, सीकर, जयपुर। डी है बाड़मेर, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, नागौर। डी है जोधपुर, पाली, भीलवाड़ा, टोंक। तो इसका सही उत्तर डी होगा, क्योंकि आपने राजस्थान के मैप में देखा होगा इस प्रकार कि यहाँ पर ये जोधपुर हो गया, फिर यहाँ पाली हो गया, फिर ये भीलवाड़ा हो गया और फिर ये टोंक हो गया। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं पश्चिम से पूर्व की ओर जिलों का क्रम। यदि आपको मैप बनना, नक्शा बनना आता है तो आप ऐसे प्रश्नों का उत्तर आसानी से देख सकते हैं। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश राज्य के साथ राजस्थान के कितने संभाग की सीमा लगती है? ए दो, बी तीन, सी चार, डी पाँच। तो सबसे ऊपर भरतपुर संभाग है, उसके बाद में कोटा है, फिर अजमेर संभाग है, क्योंकि अजमेर संभाग का जो भीलवाड़ा है वो लगता है, और सबसे नीचे है उदयपुर संभाग, यानी कि चार संभाग की सीमा लगती है। सी राइट आंसर। अगला प्रश्न, राजस्थान का सत्ताईसवां नवगठित जिला कौन सा है? जैसे कि राजस्थान जब पूर्ण राजस्थान का एकीकरण हुआ था नवंबर 1956 में बनकर राजस्थान तैयार हुआ था, उस समय राजस्थान में 26 जिले ही थे।
राजस्थान का जब पूर्ण रूप से एकीकरण हुआ था उसमें 26 जिले थे, लेकिन उसके बाद में नए जिले बने और वर्तमान में 33 जिले हैं। तो 27वां जिला कौन सा बना था? इस प्रकार का प्रश्न हर परीक्षा में Rajasthan GK का कोई भी पेपर उठा के देख लेना, आपको मिलेगा नवगठित जिलों से संबंधित। तो 27वां जिला धौलपुर बना था। यदि आपको इनको याद करना है तो मैं एक मारवाड़ी में सीधी सादी ट्रिक बता देता हूँ आपको। जब 26 जिले तो आपको याद होने चाहिए कि 26 जिले तो पहले थे। ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि जब राजस्थान का एकीकरण हुआ उस समय राजस्थान में कितने जिले थे, तो 26 जिले थे। अब 26 जिले थे, उसके बाद जब 27वां जिला बना तो इसका मतलब अब राजस्थान की क्या उड़ गई। मैं ट्रिक के माध्यम से सम याद करने के लिए बता रहा हूँ, ये धूल उड़ गई बोलते हैं ना, तो धूल उड़ गई तो धौलपुर बन गया, धौलपुर बन गया, धूल उड़ गई राजस्थान की, यानी 27वां जिला धौलपुर बन गया। उसके बाद में क्या हुआ कि जो भारत वालों ने क्या कहा कि राजस्थान ने धूल उड़ा दी है इसलिए इसको देश से बाहर कर दो, तो राजस्थान बाहर हो गया, यानी कि 12 बन गया। 28वां जिला कौन सा बन गया? 12 बन गया। फिर लोग एक दूसरे को दोष देने लगे कि ये आपकी वजह से हुआ है, कोई राजनेता को दोष देने लगे, तो इसका मतलब दोष देने लगे ऐसे, यानी दोष से दोसा बन गया। क्या बन गया? दोसा। उसके बाद में क्या हुआ था, लोगों ने क्या, अब तो कोई मसीहा आएगा जो राजस्थान को फिर से एक करेगा, तो फिर हनुमान जी का अवतार हुआ, यानी कि हनुमानगढ़ जिला बना। उसके बाद में ये क्रम बता रहा हूँ मैं आपको याद करने के लिए। फिर लोग, लोगों ने कहा कि हनुमान जी आए हैं, अब ये कुछ नया करेंगे, तो इस करेंगे कुछ, इसका मतलब करे से करौली बन गया। और उसके बाद में सबसे अंत में 33वां जिला आप सभी को पता है कि प्रतापगढ़ बना था। हमने पहले भी डिस्कस कर चुके हैं किन किन जिलों से मिलकर बना था। चित्तौड़गढ़ है, उदयपुर है, डूंगरपुर है, उनसे मिलकर चित्तौड़ ये प्रतापगढ़ बना था 33वां जिला। तो इस प्रकार से ये जिले आप याद कर सकते हो। मैंने बहुत सारे वीडियो अपने चैनल पर डाले हैं, आप Study exam academy जहाँ चैनल का नाम लिखा हुआ है वहाँ जाकर आप वीडियो में जाकर देख सकते हैं। बहुत ही अच्छे वीडियो डाले गए हैं, ट्रिक के साथ डाले गए हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। राजस्थान के किस जिले की गुजरात के साथ सीमा नहीं लगती है? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो राजस्थान के किस जिले की गुजरात के साथ सीमा नहीं लगती है? ए है Sirohi, B Barmer, C Banswara, D Pratapgarh. Sirohi की लगती है, बाड़मेर की लगती है, बांसवाड़ा की लगती है, लेकिन प्रतापगढ़ की सीमा नहीं लगती है। इसका डी राइट आंसर होगा, प्रतापगढ़ की लगती है मध्य प्रदेश के साथ। अगला प्रश्न, ये प्रश्न भी पूछा जा चुका है पहले। चांद बावड़ी कहाँ पर स्थित है? ये एक नहीं कई एग्जाम में ये प्रश्न आ चुका है। चांद बावड़ी कहाँ पर है? छोटी खाटू, बी है आभानेरी दौसा, सी है मंडोर जोधपुर, डी है बूंदी। तो चांद बावड़ी है आभानेरी दौसा में, बी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न, राजस्थान के प्रसिद्ध इतिहासकार हीराचंद ओझा, गौरीशंकर हीराचंद ओझा का संबंध किस जिले से है? गौरीशंकर हीराचंद ओझा का आपने नाम सुना होगा, राजस्थान के प्रसिद्ध इतिहासकार हैं। ए है उदयपुर से, बी है सीकर, सी है सिरोही, डी है डूंगरपुर। तो इसका सही उत्तर होगा सी सिरोही से। अगला प्रश्न, राजस्थान का सर्वश्रेष्ठ विधायक के अवार्ड से सम्मानित ज्ञानचंद पारख का संबंध किस जिले से है? तो ये ज्ञानचंद पारख है, ये 2019 के राजस्थान के सर्वश्रेष्ठ विधायक रहे हैं, इनको घोषित किया गया। तो इनका संबंध किस जिले से रहा है, किस जिले में ये विधायक है? Sirohi, B Pali, C Ajmer, D Bikaner. तो इसका सही उत्तर होगा बी पाली। अगला प्रश्न, 30 मार्च 2020 को राजस्थान का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? ए 69, बी सत्तरवां, सी 71 इकहत्तरवां, डी बहत्तरवां। तो ये प्रश्न तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि हाल ही में राजस्थान दिवस 30 मार्च को राजस्थान दिवस मनाया गया, तो ये मनाया गया है इकहत्तरवां स्थापना दिवस। अगला प्रश्न, राजस्थान का पहला जैविक गांव बनाया जाएगा? ए है मांगलवा, बी है हाथीग्राम, सी है दादरवे दादरवा ग्राम, डी है दादिया गांव। तो इसका सही उत्तर होगा डी दादिया गांव और जिला है जयपुर। अगला प्रश्न, गुवाहाटी में संपन्न खेलो इंडिया यूथ गेम्स में राजस्थान कौन से स्थान पर रहा है? ए नौ, बी दसवें, सी ग्यारहवें, डी बारहवें। तो इसका सही उत्तर होगा सी ग्यारहवें स्थान पर। अगला प्रश्न, ग्रीनपीस इंडिया की प्रदूषण रिपोर्ट में प्रदेश के कितने शहरों को शामिल किया गया है? ए आठ, बी सात, सी नौ, डी दस। तो इसका सही उत्तर होगा बी सात शहरों को शामिल किया गया है। अगला प्रश्न, राजस्थान के किस खिलाड़ी ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स में साइकिल में या साइकिलिंग में स्वर्ण पदक जीता है? ए है Mukesh Kaswa, B Abhijeet Gupta, C Rahul Chauhan, D है प्रवीण त्रिवेदी। तो इसका सही उत्तर होगा ए मुकेश कस्वा। रुख करते हैं अगले प्रश्न की ओर। वर्तमान में जोधपुर के जय नारायण व्यास विश्वविद्यालय के कुलपति कौन है? ए है प्रवीण त्रिवेदी, बी है अभिजीत गुप्ता, सी है प्रोफेसर राहुल सिंह, डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा ए प्रवीण त्रिवेदी।
रुक करते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, राजस्थान में पुलिस की महिला आत्मरक्षा प्रशिक्षण में कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? ए है जयपुर, बी है जालोर, सी है करौली, डी है झालावाड़। तो इसका सही उत्तर होगा सी, करौली। तो ये कुछ आज के लिए आप महत्वपूर्ण प्रश्न थे। ये Rajasthan GK का टेस्ट सीरीज नंबर एक था, जिसमें आपने कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा। कल के टेस्ट सीरीज में हम इससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न लेके आएंगे, इसलिए इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों के साथ शेयर करो ताकि सभी को इसका निःशुल्क लाभ मिले। और चैनल को आप सब्सक्राइब करो। यदि कोई किसी प्रश्न में आपको समस्या हो किसी भी प्रकार से, तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर जो दिए हुए हैं आपकी स्क्रीन पर, उस पर मदद ले सकते हैं आप।